हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जोदपूर माचिया जैवे कुद्यान में पांच दिन पूर्वजन में लायन शावकों को मां का दूद पिलाने के लिए मां के पास ही छोड़ना जानलेवा सावित हुआ शावकों को उनकी मां के सानिद्म में रखने के दौरान गलती से शेरनी ने अपने भारी भरकम पांव से शावकों को कुचल दिया हमेशा अपने शावकों का त्याग करने वाली शेरनी की इस लापरवाही से एक शावक का दम तूट गया जबकि दूसरी जिंदगी और मौत के भी संगर्श कर रहा है शेरनी आटी ने गद बुदुवार को एक नर वह एक मादा शावक को जनम दिया था कर राट शेरनी के पिंजडे में हाथसा हो गया शेरनी के अपने पिंजडे में उचल कूद मचाने के दोरान उसके दोनों पाउशावकों के पेट पर जोर से गिरे इससे दोनों नवजात शावक बुरी तरह से घायल हो गय कैट टेकर ने तुरंट शेरनी को पिंजडे से बाहर निकाला शावकों को संभाला तब तक इन में से एक शावक की मौत हो गई दूसरे शावक की स्तिती गंबीर बनी हुई है उसका इलाज किया जा रहा है माना जा रहा है कि रात को शेर की जोरदार दहार के बाद अपने शावकों की सुरक्षा को लेकर घबराई शेरनी ने पिंजडे में उचलकूत मचाना शुरू कर दिया इस दौरान ही ये हाथसा हो गया गौर दलाभ है कि माचिया में इससे पहले भी शावकों की मौत हो चुकी है जोदपुर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट